आइए, स्वागत है आपका। मैं आपको बताने आया हूँ कि आप अपना EPF का कितना एडवांस पेमेंट निकाल सकते हैं। यदि आपके एक लाख रुपए जमा है आपके EPF में, एम्प्लॉय के शेयर में, और आपकी जो बेसिक सैलरी प्लस डीए दोनों को मिला के आपकी तीन महीने की सैलरी तीस हज़ार या बत्तीस हज़ार रुपये बैठती है, तो आप अपनी तीन महीने की सैलरी के बराबर ही पैसा निकाल पाएंगे। आप एक लाख का सेवेंटी फाइव परसेंट पिचहत्तर हज़ार रुपये नहीं निकाल सकते। देखते हैं, इस कैलकुलेशन को समझ लेते हैं। आइए अब EPF इंडिया की साइट पे चलते हैं। यहाँ पे हमें लॉगिन करना होगा अपने यूएन नंबर से। हमारे पास हमारा यूएन नंबर और पासवर्ड होना चाहिए। लॉगिन करने के बाद जो स्क्रीन खुलेगी वहाँ पर हमारा पैन नंबर, आधार नंबर और बैंक अकाउंट नंबर अपडेट होना चाहिए। अगर ये तीनों चीज़ हमारी अपडेट है तो हम अपना EPF Advance निकाल सकते हैं। EPF Advance निकालने के लिए सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं हमारे अकाउंट में कितना बैलेंस है। बैलेंस चेक करने के लिए आपको व्यू में जाना पड़ेगा, पासबुक पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपसे दोबारा से यूएन नंबर और पासवर्ड पूछेगा। आप यूएन नंबर और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद आपके सामने ये स्क्रीन आएगी, इसमें मेंबर आईडी होगी, ये मेंबर आईडी सेलेक्ट कर लीजिएगा और यहाँ पे ये इस तरीके के तीन ऑप्शन होंगे आपके पास अपनी पासबुक को चेक करने के। आप यहाँ पे क्लिक कीजिए, पासबुक ओपन हो जाएगी। अब आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो अमाउंट आ रही है उसमें एम्प्लॉय शेयर में बारह सौ अस्सी रुपये, एम्प्लॉयर शेयर में तीन सौ इक्यानवे रुपये और पेंशनर कंट्रीब्यूशन में आठ सौ एट्टी नाइन रुपीज़ आ रहे हैं, जिनका टोटल पच्चीस सौ साठ रुपये हो जाता है। ये मैं आपको बता देता हूँ, जो एम्प्लॉय शेयर होता है वो ट्वेल्व परसेंट होता है, एम्प्लॉयर का share three point six seven percent होता है और जो पेंशन में हमारा कंट्रीब्यूशन होता है वो eight point three three percent होता है, यानी टोटल ये ट्वेंटी फोर परसेंट होता है। अब इसी ट्वेंटी फोर परसेंट से हम अपनी बेसिक सैलरी निकाल सकते हैं। आपको क्या करना है, आप इस टोटल को ट्वेंटी फोर से डिवाइड कर दीजिए और मल्टीप्लाई कर दीजिए हंड्रेड से, यानी कि आपकी पूरी एक महीने की बेसिक बन गई। एक महीने की जो सैलरी बन गई वो दस हज़ार छः सौ सड़सठ हो गई और ये हम तीन महीने के बराबर निकाल सकते हैं, तो तीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी कि आपकी जो सैलरी आ गई वो बत्तीस हज़ार रुपये आ गई। यानी कि आप बत्तीस हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं निकाल पाएंगे, भले ही आपके अकाउंट में एक लाख रुपये हों या दो लाख रुपये हों। गलती बस यहीं हो जाती है, हमें ज़रूरत होती है एक बड़ी अमाउंट की, इस कारण से हम EPF निकालने के लिए आगे बढ़ते हैं और EPF निकाल भी लेते हैं। हम अपने हिसाब से डालते हैं वहाँ पे एक लाख का सेवेंटी फाइव परसेंट पिचहत्तर हज़ार रुपये, लेकिन हमको ये पता ही नहीं होता कि हमको सेवेंटी फाइव परसेंट मिलने ही नहीं वाला वो, क्योंकि हमारी जो बेसिक है वो तीन महीने की जो सैलरी बन रही है वो कम है, यानी कि दोनों में से जो भी कम होगा हमें वही मिलेगा। यहाँ पे हमारा नुकसान हो जाता है। अब आपको ऑनलाइन सर्विस में जाना है, क्लेम पर क्लिक करना है। क्लेम पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना है, वही बैंक अकाउंट नंबर डालना है जो आपने पहले से ही EPF में अपडेट किया हुआ है। इसको वेरीफाई करेंगे। वेरीफाई करते ही एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, यहाँ पर आप कंफर्मेशन लिया जाएगा। आप यस कीजिए। यस करने के बाद यस जब आप कर देते तो उसके बाद अपना आईएफएससी कोड वगैरह जरूर चेक कर लीजिए कि ये सब कुछ ओके है या नहीं है, कहीं आपका आईएफएससी कोड चेंज तो नहीं हो गया। अगर चेंज हो गया तो आपके अकाउंट में आपका पैसा क्रेडिट नहीं हो पाएगा। नीचे आकर आपको प्रोसीड टू क्लेम पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका मोबाइल नंबर, आपका यूएन नंबर, आपका नाम वगैरह डिटेल ओपन हो जाएगी। यहाँ, यहाँ पर आपको PF Advance का ऑप्शन सेलेक्ट करना है और आगे बढ़ जाना है।
यहाँ पे आपको पैसा निकालने का रीज़न देना है कि आप पैसा क्यों निकाल रहे हैं, आप बीमारी के कारण पैसा निकाल रहे हैं या कोई और कारण है, या फिर आप कोविड नाइन्टीन का ऑप्शन भी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, जिसमें आपके पास पैसा आपको जल्दी मिल जाएगा सेवेंटी टू आवर्स के अंदर अंदर। अब अमाउंट भरनी है यहाँ पे आपको कितना EPF Advance चाहिए, इसके बारे में मैं आपको कैलकुलेशन करके दिखा चुका हूँ। आपकी तीन महीने की बेसिक सैलरी या फिर 75 परसेंट दोनों में जो भी कम हो, यानी कि तीन महीने की बेसिक सैलरी आपकी बत्तीस हज़ार रुपये हो रही है, आपको बत्तीस हज़ार रुपये की ज़रूरत नहीं है, आप बीस हज़ार रुपये निकालना चाहें तो आप बीस हज़ार रुपये निकाल सकते हैं। अब आपको यहाँ पर अपनी पासबुक की स्कैन कॉपी या फिर एक कैंसिल चेक, दोनों में से जो भी आपके पास जेपीजी फॉर्मेट में हो उसको यहाँ पे अपलोड कर देना है, जिसका साइज़ 500 केबी से कम होना चाहिए। फिर टर्म ऑफ कंडीशन पे क्लिक कीजिए और गेट आधार ओटीपी पे क्लिक करने के बाद एक ओटीपी आपके नंबर पर आएगा। ओटीपी डालने के बाद आप इसको सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद नीचे आपके पास एक क्लिक here का यहाँ पे ऑप्शंस मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ यहाँ पे आपको सारी डिटेल अवेलेबल हो जाएगी, जो भी आपने वहाँ पे फिल करी है कि आपको कितना पैसा चाहिए, किस कारण से चाहिए। जाते जाते नमस्कार, सत श्री अकाल, सबा खैर, सब नोटिस तो कर ही सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।